विदिशा कनारा क्रिकेट क्लब के तत्वाधान में चल रही संभाग स्तरीय बेतवांचल टी-20 क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला हुआ जिसमें फेद कलब भोपाल और मेजवान कनारा क्रिकेट कलब के बीच में मैच खिला गया जिसमें भोपाल की फेद कलब टीम विजई हुई फेद कलब ने टास जीत कर पहरे बल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 6 विकेट खो कर ताबर तोर 245 रन बनाई जिबकि कनारा की ओर से राजकमार कुश्वाहा ने 4 विकेट लिये वहीं 246 रन के लक्ष का पीछा करते उतरी कनारा की शुरुआ धमाकेदर रही शुरू के 6 ओवर में ही टीम ने 100 का आंकड़ा पार कर लिया लेकिन इसके बाद लगातार विकेट गिरते रही और पूरी टीम 186 रन पर धेर हो गई मुख्य अधिती के रूप में पूर्व लगर पाले का अध्यक्ष मुकेश टंडन साउथ फिल्म इंडस्ट्रीज के प्रोडियूसर मुहित राय फेथ कलब के चेयरमैन रागवेंदर तोमर आदी मौजूत रही